दोस्तो कल का मेच पूरा रोमांच से भरा हुआ था और लाश्ट ओबर पूरा ड्रामे वाला था तो कल का मेच की क्या हाइलाइट थी इस वीडियों हम जानने बाले है तो जो कल का मेच था क्यार वर्सस पंजाब किंग्स के वीच में खिला गया था और यहाँ पर पंजाब क और उनके साथ ही साथ सिखर धवन, दोनों यहाँ पर काफी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, और स्टार्टिंग वहीं अच्छी सोट लगाने लगते हैं, लेकिन फिर जैसी यहाँ पर एक सोट खेलने के लिए जाते हैं, वो कट निकल जाती हैं, और विकट कीपर बहुती सा हो जाते हैं, इस तरीके से बोवी बहुती असानी साथ हो जाते हैं, और यहाँ पर क्रीज से चलते हैं, उनका स्कोर यहाँ पर जीरो था, फिर इसके बाद बल्लेबाजी करने आते हैं, लियाम लिविंग स्टैन, और इनकी तरफ से आते से ही हमें कुछ अच्छे सोट मिलत हैं, और जो विकेट्स हैं, वो एमपार को इल आ जाती है, तो इस तरीके से यहाँ पर लियाम जो लिविष्टिंग है, वो यहाँ पर आउट हो जाते हैं, यहाँ पर बल्लेबाजी करने आते हैं, जितेश सर्मा जो की पिछले मेचों में कुछ अच्छे फॉर्म में चल र रहे थे, और जितेश सर्मा भी कुछ अच्छे रंग दिखा रहे थे, और उनकी तरफ से भी हमें अच्छ अच्छे सोड देखने के लिए मिल रहे थे, यहाँ पर अच्छी पारी चली रही होती है, कि जितेश सर्मा कट आउट हो जाते हैं, और विकेट की पर यहाँ पर को सोड मारते हैं, लेकिन जो गेंद हैं काफी जादा उच्छी चली जाती है, और यहाँ पर केके आर के जो फिल्डर है, वो इसे केंच ले लेते हैं, तो इस तरीके से सिखर दावन संतावन रनों को स्कोर पर आउट हो जाते हैं, इनके बाद बल्ले बाजी करने आते हैं, र रिसी दावन भी आते से कुछ अच्छे सोड मारते हैं, और यहाँ पर उनकी तरफ से भी हमें अच्छे सोड देखने के लिए मिल जाते हैं, और सेम करन रिसी दावन दोने यहाँ पर पारी को समाले हुए थे, और काफी अच्छे सोड हमें इनकी तरफ से देखने के लिए म कि गेंद की जादा ऊंची चली जाती है और gwik itt कीपर इस किंस के लिए और इस तरीके से यहाँ पर यह ब्ल्लवाजी ऑउट हो जाते है किवल चार रनों के स्कोर पर इसके बाद बल्लवाजी को कम नहीं होने दिया और लगतार सोट खेलते रहा है और उनकी पारी की मदद से पंजाब एक बड़े स्कोर की तरह बढ़ रही थी और यहाँ पर लाश्ट ओवर में पंजाब के लिए बहुत अच्छे खुसकवरी थी क्योंकि इस ओवर उनके लिए बहुत अच्छे रन आय यहाँ पर रहा है रहिमन जब की तरफ से ग्यंद वाजी करना है रिसी धावन फिर यहाँ पर वल्लवाजी चालू हो चुकी थी और केक्यार की सुरुआद भी काफी अच्छी रही इनकी तरफ से भी काफी बड़े-बड़े सोट हमें पावर प्ले के बीच में देखने के मिलते रहे और जेसन रोई भी अच्छी वल्लवाजी कर रहे थे और गुरवाज भी एकदम सही रंग में हमें देख रहे थे और दीरे-दीरे इनकी अच्छी वल्लवाजी चली रही थी और केक्यार का खेमा भी खुस था क्योंकि वह उसी तरीके की वल्लवाजी कर रहे थे हो जाता है और एंपufficient देने दिते हैं लेकिन फिर वो जो यह फेसला है उसको रिविवु करते है लेकिन रिविव के बाद भी देखा जाता है कि जो डिनत्थी एकदम सिधी स吸ए जा रही थी यहां पर 30 लालते तो इस तरीके से गुरवाज आउट हो जाता है और केक्यार को पहले जटका लग जाता है गुरवाज ने अपनी पारी में 15 रनों की पारी खेली थी फिर इसके बाद वल्ले बाजी करना आता है नितीस राना तो नितीस राना तो काफी समय से अच्छे फॉर्म में चल रहे थे और आत के फिल्डर इस गेंद को केंज कर लेता है इस तरह किसरे साजेसण रोऊ 38 रानों की अपनी पारी को खेलते और चलते बनता है इसके बाद आता है बैंक्टे साजियर और नितीस राना दोनों अच्छे रग में दिख रहे थे बैंक्टे साजियर भी अच्छे फॉर्म में द लपक लेते हैं तो इस तरीके से वेंग्टे से यार 11 रनों की स्कोर पर यहां पर चलते बनते हैं उनके बाद आते हैं आंदरे रसल जो कि पिछले कुछ समय से फॉर्म में नहीं चल रहे थे लेकिन आते से वो भी अच्छे सोट हमें दिखा नहीं पा रहे थे लेकिन फिर भी और यहां पर जो बल्लेवाज रहते हैं वो काफी असानी से आउट हो जाते हैं उन्हें तीस राना इंकावन रनों की फारी खिलकर इसके बाद चलते हैं फिर आते हैं रिंकु सिंग जो कि केके आर के लिए बहुत ही अच्छी बल्लेवाजी कर रहे थे कुछ सामय से अब य यहां पर रिंकु तो फॉर्म में चल रहे थे लेकिन रसल है जो इस गेम में भी फॉर्म में आ गया थे और काफी अच्छी अच्छी सोठ हमों की तरफ से देखने के लिए मिल रहे थे अब यहां पर नो गेंदों पर 13 रनों की जरूवत रहती है और इसके बाद जो रसल है चे गेंदों पर 6 रन की जरूवत रहती है तो पहली गेंद तो अर्सदीप सिंग बाउंसर डाल देता है जिस पर किसी भी तरीके की वाइड नहीं दी जाती है इसके बाद दूसरी गेंद वो फेकते है जिस पर रसल एक सोठ मारता है और इस गेंद पर एक रन ले लिया जा रहाए जाते है और इस तरीके सब लो गेंद पर दो रनों की जरूओत थी जीत के लिए एक रिंट पर यहाँ पर रे敢 कर एक about 25 ता मरत जो कि गयान बाउंडरी लाइन के बाहर चली जाती है और इस आखरी इं पर चैरर चला जाता है और इस तरही के से रिंग्ष सिङ्ञ आखरी इंपर की ट्रीड विया दिला देता है यहां पर रिंग्ष सिंग का फॉर्म इस वार काफी खतर नहीं रहा है और इस मेच को भी उन्हों में अपनी जोली में डालें